हेलो डियर्स, छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा तैयारी 2022 के इस सेशन में हम लोग देखेंगे सामान्य मानसिक योग्यता से रिलेटेड अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, जो कि आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। सामान्य मानसिक योग्यता इस टॉपिक से आपके पटवारी के एग्जाम में 15 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 15 नंबर का, इसलिए ये जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए आप लोग शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और जिन लोग इस चैनल पे न्यू हैं उन लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त किया जा सके। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्प से संख्या का चयन करें जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा, तो याद रखना कि ये जो पहला है ये क्या है, कॉलम वन है, column two, column three, column four, और इस साइड दिया रो टू रो थ्री, ठीक है, क्योंकि रो फर्स्ट ये है। तो ध्यान रखना कि ये जो दिया हुआ है कॉलम फोर में ये क्या है, बड़ा संख्या दिया हुआ है, ठीक, तो इसका रिलेशन गुणा से होगा, तो उसमें ये तीनों में किसी न किसी का रिलेशन गुणा के साथ होगा। तो इसको चेक करने के लिए पहले क्या करेंगे, सेवन गुणित सात करके देखेंगे तो कितना हो जाएगा, सात निया तिरसठ का तीन और सात एकम सात, सात छः तेरह, तो एक सौ तैंतीस हो जाएगा। ये दोनों को गुणा करेंगे तो इसको मान लीजिए प्लस किए तो ये क्या हो जाएगा, प्लस बारह करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इससे छोटा हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ से तीन सौ बारह से छोटा हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यदि इसको गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये इससे ज़्यादा हो जाएगा 312 से, है ना। तो इसको क्या करेंगे हम लोग, जो सेवन प्लस नाइनटीन है इसको हम लोग प्लस कर देंगे और जो इसको बारह है इसको गुणा कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, सात प्लस नौ ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा छब्बीस और इंटू बारह करेंगे तो ये हो जाएगा 312, ठीक है। तो इस प्रकार ये क्या है, सॉल्व हो गया, मतलब सात प्लस उन्नीस इंटू बारह इज इक्वल टू तीन सौ बारह, ठीक है। तो इसी प्रकार ये भी हुआ है, इसके साथ प्लस हुआ है, इसके साथ इंटू हुआ है, तो वो आ गया 513। तो इसी प्रकार हम लोग भी देखेंगे, इसको इसके साथ प्लस करेंगे, इसको इसके साथ इंटू करेंगे तो 16 में 8 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तो 16 8 हो जाएगा 24 और गुणित करेंगे 11, तो 11 और इसका गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, 11 चौक चौवालीस की चार, हाथ में चार, ग्यारह दूनी बाईस और बाईस चार छब्बीस, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, दो सौ चौंसठ इसका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर किसमें दिया है, दो तो वो दिया है ऑप्शन नंबर ए में, ए इसका राइट आंसर है, ठीक। इसी प्रकार इसको सॉल्व करना इस टाइप का जो क्वेश्चन आएगा। यदि जो प्रथ जो ये कॉलम में दिया हुआ है ये क्या रहता, कम रहता, ठीक है, मान लीजिए ये 20 रहता, ये भी 20 रहता, ठीक, तो इसको आप लोग प्लस या माइनस समझते हैं। इसमें इतना पता हो जाता कि जो गुणा है वो आता नहीं, उसमें आप लोग प्लस या माइनस करके देख सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, यदि P का अर्थ गुणे गुना है, दिया हुआ है P का अर्थ क्या है, तो P का अर्थ है गुना, ठीक है, और Q का अर्थ दिया हुआ है तो Q का अर्थ होता है भाग दिया हुआ है इसमें, ठीक, R का अर्थ दिया हुआ है तो इसका अर्थ होता है R का मतलब होगा प्लस, ठीक है, S का मतलब होगा माइनस। तो इस प्रकार जब हम लोग इसमें मान रखेंगे तो इतना हमको प्राप्त हो जाएगा क्वेश्चन मार्क में। तो चलिए देखते हैं मान रख के, तो ये क्या हो जाएगा इकतीस, आर की जगह में हम लोग क्या रखेंगे, प्लस रखेंगे, तो इकतीस प्लस ग्यारह, एस के जगह में क्या रखेंगे, तो एस के जगह में माइनस रखेंगे, माइनस चौदह, तो आर के जगह हम क्या रखेंगे, फिर प्लस रखेंगे, फिर सोलह का सोलह, और क्यू के जगह में क्या रखेंगे, तो हम लोग क्यू के जगह में भाग रखेंगे, ठीक है। ये क्या आ गया, ये आ गया सोलह, ठीक, सोलह भागित और उन्नीस, ये हो जाएगा उन्नीस, ठीक है। और उसके बाद क्या हो जाएगा, जो P दिया हुआ है, ये जो क्या जाएगा, P दिया हुआ है, P का मान होता है गुना, ठीक, और छिहत्तर, तो इससे हम लोग को क्या पता चल जाएगा, इसका मान कितना है वो पता चल जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो इकतीस ग्यारह कितना होगा, तो इकतीस ग्यारह हो जाएगा बयालीस। अब बयालीस माइनस चौदह प्लस सोलह, इसको डिवाइड में है तो इसको हम लोग बटे में लिख सकते हैं उन्नीस इंटू छिहत्तर। तो देखिए उन्नीस में छिहत्तर कट जाता है, ठीक है, उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस चौक छिहत्तर। तो इस प्रकार ये कितना प्राप्त हो गया, बयालीस माइनस चौदह, ठीक है, प्लस सोलह चौक चौंसठ, तो इस प्रकार प्राप्त हो गया। तो जब इसको हम लोग चौदह को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा अट्ठाईस प्लस चौंसठ इज इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, तो इसको जोड़ेंगे तो आठ चार बारह, बारह की दो, हाथ में आई एक, और छः छः तीन नौ, ठीक है, मतलब नौ, हाँ, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बयानबे। तो बयानबे किस में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में, तो बयानबे इसका राइट आंसर है, ठीक है। इस प्रकार से इसको आप लोग इस टाइप का फ्लो चार्ट के तौर पे इसको लिख लेंगे, तब आप लोग को अच्छे से आसानी से समझ में आएगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन सा उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप पूरा करेगी। तो ध्यान रखना कि जो यहाँ क्रॉस बन रहा है, ठीक है, ये क्या है, इसके पहले वाले लाइन से ही टच है, ठीक। तो इसमें देखेंगे तो ये क्या है, ये कोने से टच है, जबकि यहाँ दिया हुआ है बीच से टच, ठीक है, ये बीच से टच हुआ है यहाँ, ठीक।
उसी प्रकार दूसरा को देखेंगे तो ये क्या दिया हुआ है, दूसरा वाला बीस से टच है, मतलब दूसरा वाला सही होने के चांस में है, ठीक। अब तीसरा को मैच करते हैं तो तीसरा तो उल्टा ही दे दिया है, ठीक है, तो ये क्या है, ये भी गलत है, ये भी पहला भी गलत था। अब इसमें डी में देखते हैं तो डी भी ये जो लाइन को है सीधा नीचे तक ले गया, ये भी गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप का जो भी क्वेश्चन आएगा इसको हल करने से पहले आप लोग एक बार, चाहे ऑप्शन नंबर बीस का सही था फिर भी ये दोनों को जरूर एक बार मिला के देखना, क्योंकि इसमें अधिकतर निकटतम नंबर को भी दे दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें आप लोग को धोखा फिर नहीं होगा, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें है दिए गए विकल्प से उस आकृति का चयन कीजिए जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा गया है, ठीक है। तो इसमें क्या किया गया है, जो एरो दिख रहा है वो अंदर की ओर है और एक लाइन एक जीरो है, ठीक है, दोनों में एरो दिया हुआ है। और उसके बाद क्या हुआ है, बाहर की ओर दे, एरो दे दिया गया है, एक ही एरो दिया है, सिंगल एरो, दो लाइन दो जीरो। फिर क्या किया गया है, तीसरे में किया गया है दोनों अंदर की एरो दे दिया है और तीन लाइन तीन जीरो। तो चौथे में क्या हो जाएगा, तो चौथे में हो जाएगा फिर बाहर की ओर एरो, चार लाइन, ठीक है, चार लाइन चार जीरो, ठीक। तो याद रखना यहाँ बाहर की एरो आएगा ना, तो ये क्या हो जाएगा, देखिए क्वेश्चन में दिया है क्या बाहर की ओर एरो, तो नहीं दिया हुआ है क्योंकि बाहर की ओर ये सी में दिया हुआ है, ठीक है, इस साइड, लेकिन इस साइड भी एरो दिया हुआ है, किसी में खाली नहीं है, तो इसमें भी आप लोग बाहर की साइड ही एरो याद रखना। मैं बोला था ना कि जो भी निकटतम मान आएगा या मिलता जुलता रहेगा वो इसका राइट आंसर रहेगा। तो इसमें क्या है, बाहर की ओर ये दिया हुआ है तो ये क्या है, मिलता जुलता है। इसमें अंदर की ओर एरो दिया हुआ है तो ये क्या है, नहीं मिलेगा, क्योंकि देखिए दूसरे में बाहर का दिया हुआ है, तीसरे में दोनों अंदर का है, तो चौथे में दोनों बाहर का हो सकता है या फिर केवल एक बाहर का हो सकता है, ठीक है, लेकिन अंदर का इसमें होना ही नहीं है, ठीक। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि देखिए पहला में क्या है, दोनों अंदर है, ठीक है, उसी प्रकार ये बाहर, ये अंदर, ये बाहर, ठीक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें देखिए पूछा गया है कि शब्द युग्म को चुनिए। तो कौन सा शब्द युग्म दिया हुआ है, विद्यार्थी स्कूल। विद्यार्थी स्कूल क्यों जाता है, पढ़ने के लिए जाता है, ठीक है। उसी प्रकार क्या हो जाएगा, पेंसिल का लिखना, तो पेंसिल से हम लोग लिखते हैं ना, पेंसिल से, तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ जो है पेंसिल वो इसमें क्या आ जाएगा, सब्जेक्ट, लिखना आ जाएगा कार्य, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, कार्य में आ जाएगा। जबकि यहाँ क्या हो रहा है, विद्यार्थी क्या है, ये क्या है, संज्ञा है, सब्जेक्ट, जो कि स्कूल सब्जेक्ट में ही जा रहा है, ठीक। कप का पानी से हो जाएगा, तो हम लोग पानी में, कप में पानी पीते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार क्या हो जाएगा, ये भी रॉन्ग हो जाएगा, ये भी रॉन्ग। और रोगी अस्पताल क्या करने जाएगा, इलाज करने जाएगा, ये भी क्या है, एक सब्जेक्ट है, ये भी एक सब्जेक्ट है, ठीक। और दूध का प्रोटीन से है तो वो दूध में प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। तो इसका जो निकटतम मान होगा, वो निकटतम हल होगा, वो है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, रोगी का अस्पताल से संबंध है, ठीक। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा आप लोग जरूर बोल रहा हूं मैं, ध्यान से सुन लीजिए, चारों को, चारों ऑप्शन को बिना देखे हुए किसी एक में टिक नहीं लगाना, ठीक है। जब तक आप लोग को चारों ऑप्शन के बारे में पता नहीं चल जाएगा कि ये सही, ये सही, ये सही, ये सही कौन सा है, तब तक आप लोग टिक मत लगाना, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर। दी गई श्रृंखला का एक पद लुप्त है तो दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन श्रृंखला को पूर्ण करेगा। तो देखिए इस टाइप का जब भी क्वेश्चन आप लोग को पूछा जाएगा तब आप लोग क्या करना, सभी का पहला पहला जो लेटर है उसको उठाते जाना। जैसे इसका पहला लेटर कौन सा हुआ तो उसका पहला लेटर है जी, ठीक, और इसका पहला लेटर है के, ठीक है, इसका पहला लेटर है ओ, और यहाँ क्या आएगा, यहाँ हम लोग दे देते हैं डब्बा, ठीक है, डब्बा में क्या आएगा देखेंगे, और यहाँ क्या आ जाएगा डब्लू, इसका पहला लेटर, ठीक है। तो इस प्रकार जब हम लोग इसका रिलेशन देखेंगे तो हम लोग को पता चलेगा जी के बाद के कितने नंबर में आ रहा है, तो जी के बाद कौन सा आता है, एच आई जे के, ठीक है, मतलब चौथे नंबर पे, तो यहाँ क्या हुआ है प्लस चार, यहाँ प्लस चार हुआ है, ठीक है। उसी प्रकार के के बाद ओ कितने नंबर में है, तो ओ भी किसमें है, प्लस चार में ही है, चौथे नंबर में, देख लीजिए। के के बाद क्या आ जाएगा एल एम एन ओ, ठीक है, चौथे नंबर में आया ना ओ, तो उसी प्रकार ओ के बाद चौथे नंबर में क्या आ जाएगा, प्लस चौथे नंबर में, तो चौथे नंबर में आ जाएगा एस आ जाएगा, क्योंकि देखिए ओ के बाद क्या आ जाएगा पी क्यू आर एस, ठीक, चौथे नंबर पे एस, फिर चौथे एस के चौथे नंबर पे क्या मिलेगा डब्ल्यू, क्यों देखिए क्योंकि एस टी, एस टी के बाद क्या आ जाएगा, क्या आएगा बताइए, यू वी, ठीक, ये आएगा क्या, देख लीजिएगा क्या आएगा, ठीक है, क्योंकि इसके लिए ए बी सी डी अच्छे से आना चाहिए आप लोग को, ठीक, ए बी सी डी। तो इस प्रकार ये डब्बे में क्या आ जाएगा, एस आ जाएगा, ठीक है, एस टी यू वी डब्ल्यू, ठीक, तो यहाँ टी यू वी डब्ल्यू आएगा, ठीक है। इस प्रकार ये चौथा नंबर हुआ है ना। अब देखिए यहाँ हम लोग को पहला डब्बा तो मिल गया, एस आएगा, ठीक, पहला डब्बा में हम लोग को क्या मिल गया कि एस आएगा, ठीक है, इसको यहाँ लिख लिए रहते हैं, ठीक। अब देखते हैं दूसरा डब्बा में हम लोग, तो दूसरा डब्बा कैसे सेलेक्ट करेंगे, तो इसको सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको मैं मिटा देता हूं। इसको सेलेक्ट करने के लिए आप लोग को अब इसका दूसरा पद को लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें दूसरा में क्या आ जाएगा, तो इसका दूसरा में आ जाएगा के आ जाएगा, क्योंकि इसका दूसरा में देखिए के दिया हुआ है, इसका दूसरा में एफ दिया हुआ है, एफ आएगा, इसके दूसरा में क्या दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, और यहाँ डब्बा आ जाएगा फिर समझो, ठीक, और इसके दूसरा में क्या दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार ये जो है ये दिया हुआ है, ठीक। तो अब देखिए इसमें एफ और के में क्या रिलेशन है, तो देखिए के क्या है, एफ के बाद आता है, ठीक है, तो इसमें हम लोग को माइनस मिलेगा, ठीक। तो एफ के बाद कितने, मतलब एफ से कितने पहले, के से कितने पहले एफ आता है, तो के से पांच पहले एफ आता है, क्योंकि इसको चेक करने के लिए देखिए क्या हो जाएगा, F G H I J, ठीक है, के, ठीक। तो देखिए इसमें दिया हुआ है के और एफ के बीच डिफरेंस निकालना है, तो कितना माइनस हो रहा है, एक दो तीन चार और ये पांच, मतलब इसमें पांच माइनस हो रहा है, तब के के बाद एफ आ रहा है, ठीक है। उसी प्रकार यदि देखिए ये क्या दिया हुआ है, तो तीसरे में दिया हुआ है ए, तो इसमें कितना माइनस होगा, मतलब इसका जो क्या दिया हुआ है एफ क्या है, बड़ा है, ठीक है। तो एफ में ए कितने पे आएगा, तो इसमें हम लोग पांच माइनस करेंगे तो एफ आएगा, ठीक। उसी प्रकार ए बड़ा हुआ है, ए में हम लोग पांच माइनस करेंगे तो क्या आएगा, इसको हम लोग रिवर्स देखेंगे, ठीक है। जैसे कि S T U V W X Y Z A, ठीक है, इस प्रकार इसको मान ले जाए, लिख लिया हूं, ठीक। तो इसमें देखिए जो ए है वो क्या दिया है, बड़ा, तो इसमें पांच माइनस करेंगे तो एक दो तीन चार पांच, मतलब कौन सा आया यहाँ, वी आया, ठीक है। यदि वी भी, वी भी बड़ा है तो वी में हम लोग कितना पांच माइनस करेंगे तो क्या आएगा, क्यू आएगा। तो दूसरा डब्बा में हम लोग को क्या प्राप्त हो गया, तो दूसरा डब्बा में हम लोग को वी मिल गया, ठीक है। इस प्रकार दूसरा में वी मिल गया, ठीक। तो अब आप लोग देखिए दूसरा में वी मिल गया, मतलब ये क्या है, ऑप्शन नंबर डी से मैच कर रहा है, तो इसको आप लोग टिक मार सकते हैं, ठीक है, आंख बंद करके, क्योंकि एस वी बस इसी में दिया हुआ है, ठीक। आंख बंद करके इसको टिक मार सकते हैं। यदि इसको और चेक करने हैं तो देख सकते हैं चौथा को भी लेके, इसमें देखेंगे अट्ठाईस, फिर है चालीस, फिर है बावन, फिर दिया हुआ है ये छिहत्तर। तो इसके बीच में डिफरेंस क्या है, तो अट्ठाईस और चालीस के बीच में डिफरेंस है प्लस बारह का, इसमें भी है प्लस बारह का, ठीक है। तो यहाँ जो डब्बा आएगा इसमें भी क्या होगा, प्लस बारह का। तो हम लोग बावन में बारह जोड़ेंगे तो यहाँ डब्बा में क्या आ जाएगा, चौसठ आ जाएगा। चौसठ में प्लस बारह करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो आ जाएगा छिहत्तर, तो इसमें क्या आ जाएगा चौसठ, तो यहाँ आ जाएगा चौसठ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है, ठीक। तो इस प्रकार इसको सॉल्व करना। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर।
सेवन, दी गई श्रृंखला एक का एक पद गलत है, दिए गए विकल्प में गलत पद का चयन कीजिए। तो ध्यान दीजिए, ये जो चवालीस है, चवालीस, बाईस और तैंतीस, ये तीनों है ग्यारह से डिवाइड हो जा रहा है कंप्लीटली, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, मान लीजिए इसका इकाई है, ये इकाई संख्या और इसका दहाई संख्या, ठीक है, ये डिवाइड हो जा रहा है। उसी प्रकार हम लोग इसका भी इकाई आठ, इसका दहाई मान लेंगे ये आठ को, तो ये दोनों क्या हो जाएगा, ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। दशमलव को यहाँ पे के लिए भूल जाना, ठीक, ये आप लोग के भटकाने के लिए दिया रहता है, क्योंकि इसका जो नाम है वह है सामान्य मानसिक योग्यता, ठीक है, सामान्य मानसिक योग्यता, ठीक। तो इसमें क्या करेगा, आपके भटकाने के लिए दे दिया जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोग इसको थोड़ा देर के लिए भूल जाइएगा। तो ये क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका गलत आंसर चुनना है ना, तो गलत आंसर कौन सा होगा, ये होगा, क्योंकि बहत्तर और ग्यारह का कनेक्शन नहीं है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। यदि इसमें किसी को डाउट होगा तो कमेंट करके जरूर बताना, ठीक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, दी गई श्रृंखला में एक पद गलत है, दिए गए विकल्पों से गलत पद का चयन करें। तो मैं आप लोग को पहले भी बताया हूं कि इसमें जो प्रीवियस क्वेश्चन में था, जिसमें कि क्या आया था, एस वी सिक्सटी फोर आया था, उसमें बताऊं कि पहले पहले अक्षर को लेना है, ठीक उसी प्रकार इसमें भी पहले अक्षर को ले गए तो क्या हो जाएगा, जैसे मान लीजिए इसमें का पहले अक्षर, इसमें का, इसमें का, इसमें का पहला अक्षर लेंगे तो इसका पहला हो जाएगा R X D J P, ठीक है, इस प्रकार इसका पहला पहला अक्षर हो जाएगा। तो ये दोनों में रिलेशन क्या है, तो आर के बाद यदि हम लोग देखेंगे तो आर के बाद R S T U V W, ठीक है, R S T U V W X, ठीक। तो इस प्रकार कितने में आएगा, तो तीन तीन छः, तो इसमें प्लस छः का रिलेशन है, उसी प्रकार इसमें भी प्लस छः होगा, उसी प्रकार इसमें भी प्लस छः होगा, इसमें भी प्लस छः होगा, ठीक। तो इस प्रकार ये क्या है, एक प्लस छः प्लस छः का कनेक्शन है। अब दूसरे को देखेंगे, दूसरा मान हम लोग ले लेंगे, दूसरा मान में क्या क्या दिया है, O W E M U, तो दूसरा में ले लेंगे ओ डब्ल्यू ई, ठीक है, एम, फिर दिया है यू. तो इसमें हम लोग कनेक्शन देखेंगे तो आर में क्या हुआ है, ओ सॉरी ओ में क्या हुआ है, ओ के बाद कौन सा आता है, O P Q R S T U, O P Q R S T U V, एक सेकेंड ना, तो यहां जाएगा डब्लू, ठीक है। तो इसके मध्य कितने का कनेक्शन है, तो तीन तीन छह सात आठ, ठीक है, यहाँ मतलब प्लस आठ हुआ है। उसी प्रकार देखेंगे डब्लू और ई के बीच में क्या हुआ है, तो W X Y Z A B C D, ठीक है, इस प्रकार A B C D E, ठीक, इस प्रकार है। तो इसमें भी तीन तीन छह और तीन नौ आ गया है, ठीक। तो यहाँ नौ क्यों आया है, क्योंकि यहाँ डब्लू को हम लोग को गिनती नहीं करना है, तो ये क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो इसमें भी क्या हुआ है, प्लस आठ हुआ है, इसमें भी प्लस आठ होगा, इसमें भी प्लस आठ हुआ है, ठीक है। अब उसी प्रकार क्या करेंगे हम लोग, जो तीसरा है इसको देखेंगे, ठीक है। तीसरा में कौन सा पद दिया हुआ है देखिए, तो तीसरा में दिया हुआ है एम जी जेड एस और एल, तो इसको हम लोग लिख लेंगे एम जी जेड एस और एल, ठीक है, इस प्रकार दिया है। अब इसका कनेक्शन देखेंगे तो जी और एम के मध्य कितने का कनेक्शन है, तो इसमें देखिए एम के बाद क्या आ जाता है, एन आ जाएगा, ठीक है, एम के बाद एन ओ पी क्यू, ठीक, R S T U V W X Y Z, इस प्रकार ये क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा प्लस में, तो ये क्या हो जाएगा, जी क्या है, बड़ा है, और सॉरी एम क्या है, बड़ा है, जी क्या है, छोटा है, तो इसमें क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो इसमें अब जब हम लोग माइनस करेंगे तो जी से एम माइनस करेंगे तो कितने में आएगा, तो ये आ जाएगा सेवन में आ जाएगा, माइनस सेवन में, क्योंकि माइनस करके देखिए क्या आएगा, जी के बाद क्या आता है, H I J K J K L M N O, ठीक है, तो एम आया, तो ए कितने, एम कितने में आया, माइनस सेवन में आया, ठीक है। अब उसी प्रकार देखिए जी क्या है, जेड से छोटा है, तो जेड में जी को माइनस करोगे तो कितना आएगा, तो जेड में जी को माइनस करोगे तो इसमें आ जाएगा जी एच आई जे के, इसमें आ जाएगा सिक्स, ठीक है। उसी प्रकार जेड में यदि एस को माइनस करोगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, तो एस को माइनस करोगे तो उसमें कितना आ जाएगा, इसमें आ जाएगा माइनस छह, इसमें भी क्या आ जाएगा, माइनस छह। तो यहाँ क्या हम लोग को अंतर देखने को मिला, जो एम और जी है यहाँ मिला है माइनस सेवन का, तो यहाँ क्या चेंज आ जाएगा, तो यहाँ चेंज आएगा, ये जो एम है ये क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ठीक है। एम क्या हो जाएगा, एम जो है ये एन हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक। इस प्रकार इसमें अंतर हुआ, तो ये क्या हो जाएगा, जो हम लोग का पहला ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है, ये पहला ऑप्शन में दिया हुआ है R O M, R O M D, तो ये क्या हो जाएगा, आर ओ, इसका दोनों लेटर तो सही है, लेकिन ये क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार देखिए इससे तीनों से मिलता जुलता ऑप्शन डी है, तो ये राइट हो जाएगा, इसको आप लोग टिक मार के दूसरा में जा सकते हैं। लेकिन चेक करने के लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा, चौथा को भी देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें चौथा में कौन सा दिया है, चौथा लेटर, तो ये दिया है डी वाई टी ओ और जे, ठीक है, इस प्रकार ये दिया हुआ है। तो इसके बीच में रिलेशन कितने का है, तो यदि आप लोग ये वाई में माइनस पांच करेंगे तो क्या आ जाएगा, डी आएगा क्या, तो देखिए कैसे डी आएगा, वाई के देखिए वाई के बाद क्या आ जाता है, वाई के बाद क्या आ जाएगा, एक्स वाई के बाद जेड, ठीक है, फिर ए, फिर आ जाएगा यहाँ बी सी डी, ठीक है। इस प्रकार ये माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, तीन दो पाँच, यहाँ माइनस होगा। इस याद रखना नहीं मत, मतलब इसका ऐसा नहीं है कि इधर से एक सौ वगैरह लेते चले गए, ये नहीं माइनस होगा, ठीक है। इस साइड से ऐसे टाइप से माइनस होगा, ठीक, इस टाइप से माइनस होगा। तो इसमें माइनस पाँच, इसमें भी माइनस पाँच होगा, इसमें भी माइनस पाँच, इसमें भी माइनस पाँच, मतलब जो आंसर मिला है हम लोग को वो क्या हो जाएगा, आर ओ एम डी जो है, आर ओ एम डी इसके बजाय हो जाएगा, ये इसका जो है गलत पद है, इसके बजाय क्या हो जाएगा, आर ओ एन डी, तब ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, दिए गए प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। तो क्या मत सॉरी निम्न प्रश्न में दिए गए विकल्प में से विषम शब्द चुनिए। तो क्या दिया है, बर्तन और चम्मच दिया हुआ है, ठीक है। तो बर्तन का संबंध बर्तन के अंतर्गत आएगा चम्मच, उसी प्रकार फर्नीचर के अंतर्गत आएगा कुर्सी, उसी प्रकार लेखन सामग्री के अंतर्गत आएगा पेंसिल, और कमीज के अंतर्गत आएगा वस्त्र नहीं आएगा, शर्ट आएगा। कमीज के अंतर्गत क्या आएगा, शर्ट आएगा या फिर पेंट आएगा, जो भी हो, ठीक। लेकिन वस्त्र क्या कर रहा है, इसके जाति को डिनोट कर रहा है, ठीक है। याद रखना वस्त्र क्या को डिनोट कर रहा है, जाति को डिनोट कर रहा है, एक समुदाय को। लेकिन यहाँ क्या आ जाएगा, शर्ट रहता तब ये सही था, यहाँ वस्त्र दिया है, वस्त्र और कमीज क्या हो जाएगा, एक ही में आ जाएगा, ठीक। मतलब जो कमीज और वस्त्र है ये क्या उल्टा रहता तो भी सही एक तरीके से मान सकते थे, लेकिन ये क्या हो जाएगा, राइट आंसर। क्योंकि यहाँ पूछा गया है युग्म को चुनिए, विषम युग्म को चुनने के लिए बोला है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें दिया हुआ है एक विशिष्ट कोड भाषा ग्रिप्स है, इसके लिए इकहत्तर नवासी सोलह उन्नीस लिखा जाता है, फ्रेम के लिए इतना लिखा जाता है। तो इस कोड में जीन्स का कोड क्या होगा? तो इस टाइप का जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करने का तरीका है कि आप लोग लिख के देख लीजिएगा। तो लिख के कैसे देखिएगा, मान लीजिए जी आर आई पी और एस दिया हुआ है, तो जी अल्फाबेट में कौन से नंबर पे आता है, तो जो जी है वो आएगा अल्फाबेट के सेवन नंबर में, ठीक। उसी प्रकार जो आर है अल्फाबेट के आर कौन से नंबर में आएगा, तो आर आएगा अट्ठारह नंबर में, ठीक है। और जे कौन से नंबर पे आएगा, सॉरी ये क्या है, ये आई है, आई कौन से नंबर पे आएगा, तो उसी प्रकार आई इसमें का आएगा नौ नंबर पे, ठीक। और पी कौन से नंबर में आएगा, तो पी उसी प्रकार आएगा सोलह नंबर में इसमें का। और उसी प्रकार ये जो दिया हुआ है एस, इसका 19 नंबर में आएगा, ठीक है, 19 नंबर में। ये पता नहीं पेन का क्या आजकल लफड़ा हो गया है, इसमें का अपडेट का होगा। 19 आएगा, इसमें आएगा 16 आएगा, ठीक है। इस प्रकार इसका ये जो है बना हुआ है। उसी प्रकार हम लोग क्या देखेंगे, फ्रेम का देखेंगे, ठीक है। फ्रेम का एफ आर ए एम, ठीक, फ्रेम का तो एफ कौन से नंबर पे आएगा, 6 नंबर पे आएगा, ठीक है। आर कौन से नंबर पे आएगा, तो आर आएगा 18 नंबर पे आएगा। और उसी प्रकार जो ए आएगा वो आएगा 1 नंबर पे, ठीक। एम आएगा तो एम कौन से नंबर पे आएगा, 13 नंबर पे। और ई कौन से नंबर पे आएगा, तो ई आएगा 5 नंबर पे। उस प्रकार इसका कोड दिया हुआ है, ठीक है। तो उसी प्रकार ये इसका भी कोड देखेंगे तो जे कौन से नंबर पे आ रहा है, तो देखिए जे कौन से नंबर पे आता है, तो जे आता है 10 नंबर पे। उसी प्रकार ई कौन से नंबर पे आएगा, तो ई आएगा 5 नंबर पे, ठीक। उसी प्रकार ए कौन से नंबर पे आएगा, 1 नंबर पे। और एन कौन से नंबर पे आएगा, तो ये आएगा 14 नंबर पे। और एस कौन से नंबर पे आएगा, तो ये एस आएगा आपका 19 नंबर में। मतलब आपको क्या मिल गया आंसर, दस इक्यावन चौदह उन्नीस। तो दस इक्यावन चौदह उन्नीस ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ये इसका राइट है, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, तो इसमें देखिए क्या दिया हुआ है, श्वेता चलना शुरू करती है, ठीक है। श्वेता क्या करती है, चलना शुरू करती है। मान लीजिए ये एक बिंदु है, ठीक है, यहां से श्वेता चलना प्रारंभ की है, ठीक, प्रारंभिक बिंदु से, ये क्या है, प्रारंभिक बिंदु, ठीक, यहां से चलना प्रारंभ की है। कुछ दूर चलने के बाद वह अपने बाएं मुड़ जाती है। बाएं मतलब क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड। वह अपने बाएं मुड़ गया इस साइड में, ठीक है, इस साइड में मुड़ गई, ठीक, इधर चली है। अब कुछ देर चलने के बाद वह दाएं मुड़ जाती है, ठीक है। तो लेफ्ट साइड में कुछ देर यहां तक चला, तो यहां से फिर वो क्या हुआ, दाएं मुड़ गई, इस साइड मुड़ गई, ठीक है। अब फिर क्या देखते हैं, कुछ दूर चलने के बाद वह अंत में दाएं मुड़ गई। तो अब इस दूरी से आप लोग जाएंगे तो यहाँ फिर दाएं, राइट साइड कौन सा होगा, इस साइड हो जाएगा, ठीक है, इस साइड। तो देखिए यदि उसका मुंह दक्षिण दिशा की ओर है तब उसने किस दिशा से चलना शुरू किया था, मतलब उसका मुंह किस दिशा में, देखिए एरो निशान बना है, ये किस दिशा में, दक्षिण। याद रखिएगा ऊपर क्या हो जाएगा उत्तर, नीचे हो जाएगा दक्षिण, इधर हो जाएगा पश्चिम और राइट साइड हो जाएगा पूर्व, ठीक है। इस प्रकार ये हो जाएगा दिशा। तो अब देखिए तब उसने किस दिशा से चलना शुरू किया है, तब उसने किस दिशा से चलना शुरू किया है, बताइए जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या आएगा। आप लोग को मैं इसके जरिए इसका आंसर भी बता दिया हूं कि उन वो किस दिशा से चलना शुरू।
तो कई लोग आप में से कमेंट किए होंगे कि वो है वो किस दिशा में, तो देखिए यहाँ पहुँची है, इसका मुंह दक्षिण दिशा में है, तो इसका जो राइट साइड क्या हो जाएगा, इसका राइट साइड पूर्व हो जाएगा, है ना, ये पश्चिम हो जाएगा। यही सोच रहे होंगे आप लोग, क्योंकि यहाँ से चलना चालू की है, जो कि गलत आंसर है। क्यों गलत आंसर है? क्योंकि ये नीचे साइड चलना कब शुरू की है, तो इस वाले बिंदु में शुरू की है, ठीक है, याद रखना, यहाँ से नीचे साइड चलना शुरू की है, तो ये कौन से दिशा में आ जाएगा, तो इसको हम लोग मेन दिशा से देखेंगे तो ये आ जाएगा पूर्व दिशा में, ठीक है, पूर्व दिशा में आ जाएगा ये, ठीक, याद रखना। तो ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा, बी राइट हो जाएगा। इसमें आप लोग बहुत मतलब गलत करते हैं, बहुत लोग गलत करते हैं, ठीक है। किस बिंदु से च-, मतलब यहाँ बिंदु नहीं बोला गया है, वो किस दिशा बोला गया, बोला गया है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना। अब है नेक्स्ट, वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। तो अध्यापक, माता और पुरुष, ठीक है, तो इसका सही निरूपण कौन करेगा, तो देखिए इसका सही निरूपण करेगा जो माता है, ठीक है, जो माता है और जो पुरुष है, ये दोनों क्या हो सकते हैं, ये दोनों अध्यापक हो सकते हैं, ठीक है, माता और पुरुष। मान लीजिए ये क्या है, माता है, ये क्या है, पुरुष है, ठीक है, इसको हम लोग ले लेते हैं, माता को हम लोग ले लिए फीमेल, ठीक है, पुरुष को ले लिए मेल, और अध्यापक क्या हो जाएगा, अध्यापक हो जाएगा फीमेल प्लस पुरुष, दोनों हो जाएगा, ठीक है। लेकिन देखिए ये जो क्या है, ये जो पुरुष है ये तो महिला हो नहीं सकती ना, महिला पुरुष हो नहीं सकता, तो जो लेकिन जो अध्यापक है वो महिला और पुरुष दोनों हो सकता है। तो इसका किस टाइप से बनेगा, इसका बन जाएगा फीमेल और ये मेल, और ये, ये फीमेल का है, ये मेल का है, तो बीच में आ जाएगा अध्यापक, ठीक है, ये इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक। तो इसमें कौन सा डायग्राम बन रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है, क्योंकि इधर यदि फीमेल है, इधर मेल है और बीच में क्या है, अध्यापक का है, तो अध्यापक फीमेल मेल दोनों हो सकता है, लेकिन जो मेल है वो मेल रहेगा, ठीक है, और जो फीमेल है, जो फीमेल है वो फीमेल रहेगा और मेल है वो मेल रहेगा, ठीक। तो इस प्रकार ये जो वेन डायग्राम है इसमें से अधिकतर एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखना, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर तो लिखा ही नहीं है, ठीक है। तो देखिए नीचे दिए गए प्रश्न में एक वक्तव्य के नीचे दो तर्क, तर्क वन और टू है, तो वक्तव्य के लिए तर्कों का प्रयोग कीजिए एवं निम्नलिखित प्रकार से अपना उत्तर दीजिए। तो इसमें क्या किया गया है, जो ऑप्शन दिया हुआ है वो पहले ही दे दिया हुआ है, ठीक। तो इसमें क्या करना है, तर्क करना है। राष्ट्रपति अभी सॉरी कभी कभी उन पीड़ितों को क्षमा कर देते हैं जिसका गैस चेंबर में भेजा जाना नियत है। मतलब देखिए ध्यान से इसको समझोगे, राष्ट्रपति कभी-कभी उन पीड़ितों को क्षमा कर देते हैं जिनका गैस चेंबर में भेजा जाना नियत है, ठीक है। तो देखिए इसको हटाइए। अब अब देखिए दिया हुआ है पहला और दूसरा तर्क, तो ये क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति न्यायाधीशों की अपेक्षा अधिक दयालु हृदय होती है, ठीक है। तो इसका मतलब है जो न्यायाधीश है ये क्या होता है, कठोर दिल के होते हैं, जो कि क्या गलत है, क्योंकि जो न्यायाधीश होता है वो क्या करता है, अपने कानून के अनुसार निर्णय सुनाता है। लेकिन राष्ट्रपति क्या होता है, राष्ट्रपति के पास आप लोग कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़े होंगे एक विशेषाधिकार होता है, ठीक है, विशेषाधिकार होता है जिसके तहत वो मृत्यु दंड को माफ कर सकता है, ठीक। तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि न्यायाधीश जो है वो कठोर है, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया, खारिज हो गया पहला। दूसरा क्या है, राष्ट्रपति निरंतर कानून में हस्तक्षेप कर रहे हैं, ये भी क्या है, गलत है। वो कानून में हस्तक्षेप ज्यादा नहीं कर सकते, वो केवल अपने विशेषाधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। तो जो पहला और दूसरा है ये क्या है, गलत है। तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, ना तो एक और नहीं दो, ठीक, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन नंबर का होगा ये क्वेश्चन, ठीक। यदि ए प्लस बी का अर्थ है A B, sorry A plus B का अर्थ क्या है, देखिए यहां लिखिए, ए प्लस बी का अर्थ क्या है, ए है, ठीक है, इसका अर्थ है ए, ठीक। और देखिए बी का पिता कौन है, जो है ये बी का पिता है, ठीक है, जो ए क्या है, यह है बी का पिता, याद रखना ना, ये है बी का पिता, ठीक है। अब ए माइनस बी का अर्थ है ए, ठीक है, ए माइनस बी का अर्थ होता है ए, ठीक। जो बी की क्या है, तो ये बी की क्या है, बहन है, ठीक है, बहन। पहले क्या था, बी की पिता था, पिता, ठीक, ये बी की पिता था और ये बी का बहन है, ठीक। अब ए भागित क्या दिया हुआ है, ए गुणित, सॉरी भागित डिवाइडेड बाई बी, तो इसका क्या अर्थ क्या हो जाएगा, ए होगा, जो कि क्या है, बी की पत्नी है, ठीक है, ये क्या है, बी की पत्नी है, ठीक। अब देखिए ए गुणित बी का अर्थ क्या है, ए, ठीक है, ए गुणित बी का अर्थ होता है ए, जो क्या है, बी का पुत्र है, तो ये हो जाएगा बी का पुत्र। इस टाइप से इसके इक्वेशन दिया हुआ है। तो एस को पी की बहन दर्शाता है, ठीक है, तो एस को पी की बहन कैसे दर्शाए, इसको जानने के लिए देखिए क्या दिया हुआ है, जो प्लस है, याद रखना, जो प्लस है वो क्या है, पिता है, ठीक, जो माइनस है वो क्या है, बहन है, ठीक है, और जो डिवाइडेड है वो क्या है, पत्नी है, ठीक है, पत्नी, याद रखना, ठीक। और जो इनटू है वो क्या है, गुणा का निशान है, वो है पुत्र। तो अब इसको देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, यह है सन, ठीक है, जो भी यहाँ लिखा नहीं रहे समझ जाना, यह है सन, ठीक। तो इसको देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको मिटा देता हूं मैं। तो इसको देखने के लिए हम लोग को देखना पड़ेगा एस को पी की बहन दर्शाता है, तो बहन दर्शाने के लिए इसमें कौन सा चिन्ह दिया हुआ है, तो बहन दर्शाने के लिए दिया हुआ है माइनस का चिन्ह। तो याद रखना जब इसको हम लोग को देखना पड़ेगा तो इसमें ऑप्शन देखते हैं। मान लीजिए हम लोग इसको पी क्यू के फॉर्म में, P R Q S T के फॉर्म में रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पी इंटू क्यू आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि क्यू क्या को दर्शा रहा है, क्यू दर्शा रहा है सन को, स, पुत्र को दर्शा रहा है, ठीक। इसमें हमको एस को पी की बहन दर्शाना है, ठीक है, तो हम लोग पहले इसका सन दर्शाते हैं। तो जो पी है, जो पी इंटू क्यू करेंगे वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा पी क्यू का पुत्र है, मतलब क्या हो जाएगा, पी जो है ये क्या हो जाएगा, क्यू का पुत्र हो जाएगा, ठीक है। मतलब देखिए जो पी कौन सा है, ये जो पी है तो इसमें इंटू में दिया हुआ है सन आएगा, पुत्र आएगा, तो पी बेटा है क्यू का, ठीक है, पुत्र है, क्यू का पुत्र है, ठीक। अब उसी प्रकार क्यू माइनस आर रखेंगे तो ये क्या आ जाएगा, देखिए माइनस में मैं आप लोगों को क्या बताया हूं, माइनस में आ जाएगा बहन, ठीक है। तो जो आर है वो किसकी बहन, जो क्यू है, ये क्यू जो है ये किसकी बहन है, ये आर की बहन है, ठीक है, आर की बहन है, ठीक। तो उसी प्रकार देखिए अब आर प्लस एस का देखेंगे, पी क्यू आर एस, फिर एस आया, ठीक है, तो एस क्या हो जाएगा, तो एस प्लस में दिया हुआ है पिता, ठीक है, तो जो एस का पिता ये को आर जो है, ये आर जो है ये कौन हो जाएगा, आर हो जाएगा एस का पिता, या फिर एस का पिता हो जाएगा आर, ठीक। इस प्रकार इसको समझिएगा। अब उसके बाद क्या हो जाएगा, एस माइनस ए हो जाएगा, ठीक है, एस माइनस ए हो जाएगा, तो इसमें क्या आ जाएगा, इसकी बहन आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो दिया हुआ है एस दिया हुआ है, ए किसकी बहन है, ए की बहन है, तो एस को पी की बहन दर्शाना है, तो इसको दर्शाने के लिए, एस को पी की बहन दर्शाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यदि एस ए की बहन है, मान ली जाए, इसको हम लोग आरेख में देखेंगे तो ये आरेख में क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान दीजिए ना, इसको हम लोग आरेख में देखेंगे। मान लीजिए ये दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, इसकी बहन कौन है, एस है, ठीक है, एस की बहन है, ठीक, बहन यहाँ लिख लिए बहन। अब ये मान ली जाए एस का पिता कौन है, तो एस का पिता है आर, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ क्या दिया है, आर प्लस एस दिया हुआ है, ये मान ले जाएंगे हम लोग, तो क्या हो जाएगा, आ, जो एस का पिता है वो आर कहलाएगा, ठीक है, मतलब जो आर है वो एस का पिता है, तो इस प्रकार ये क्या हो जाएगा, ये इसका पिता हो जाएगा, ठीक। अब उसी प्रकार तो आर किसकी, आर की बहन कौन हो जाएगा, तो आर की बहन हो जाएगा क्यू, ठीक है, यहाँ मान ले जाए क्यू और ये पी, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, इसकी बहन हो जाएगा, ठीक। तो उसी प्रकार जो क्यू है वो आर की क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी इसकी पुत्री, ठीक है, मतलब ये क्या हो जाएगा, इसका पुत्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे इसका पुत्री आ जाएगा, मतलब ये क्या हो जाएगा, सॉरी पत्नी आ जाएगा, हाँ। तो ये क्या हो जाएगा, इसकी पत्नी आएगा। तो जो Q और P के बीच में रिलेशन होगा, ठीक है, वो किसके रिलेशन के बराबर होगा, बताइए किसके रिलेशन के बराबर होगा, पुत्री के रिलेशन के बराबर होगा, ठीक है, पत्नी नहीं होगा, याद रखना, पत्नी का भी बात ही नहीं चल रहा है, है ना। तो यहाँ क्या हो जाएगा, पुत्री का रिलेशन होगा। तो अब देखिए जो P है वो क्या है, इसका पुत्री है, और ये क्या है, इसका पुत्री है। तो ये क्या हो गया, तो ये दोनों जो P और S है ये क्या हो जाएगा, बहन हो जाएगा। किस टाइप का बहन हो जाएगा कि इसके पापा का बहन का बहन, ठीक है, मतलब बहन या बेटा जो भी हो, तो इसके मतलब इसके बुआ के भाई या बहन, इस टाइप का यहाँ बहन वाला कनेक्शन प्राप्त हो जाएगा। तो इसको जो दिखाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इसको प्रदर्शित करेगा, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, जिसमें दिया हुआ है आकृति। तो आकृति कौन सा है, आकृति को चुनना है। तो ये कौन सी आकृति में ये समाहित लग रहा है, तो ये देखिए ये जो पैटर्न है इसको हम लोग यदि ये सब में मिलाकर देखेंगे तो ये किसमें सम्मिलित लग रहा है, इसमें तो मिलने वाला है नहीं, ठीक है। इसमें मिलाएंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, गोल आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार यहाँ पे गोल है, लेकिन यहाँ क्या दिया है, लकीर दिया हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी में ये क्या होगा, मिलेगा, ठीक। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। इस प्रकार ये जो क्वेश्चन है, ये जो पंद्रह क्वेश्चन बताए हैं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन उठा सकता है, ठीक है, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन उठा सकता है, इसको जरूर याद रखिएगा, जरूर। जब समझ में ना आए तो कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। कमेंट करके बताओगे तो एक बार और अच्छे से समझाया जाएगा। ये अभी कुछ पेन में एरर के वजह से ठीक से यहाँ लिखते नहीं पड़ रहा है, उसको ध्यान मत देना, क्योंकि पढ़ने वाले तो कैसे भी हो, बस सामग्री मिलना चाहिए, पढ़ने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।